हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel Study Circle 2.0। So कैसे हैं दोस्तों आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं Applied Physics 1st के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और हमारा जो तीसरा चैप्टर था दोस्तों वर्क पावर एंड एनर्जी, उसका मैं एक पार्ट आपको दे चुका हूं, और जो उसी चैप्टर का यानी Chap-3 का जो रिमेनिंग पार्ट बचा हुआ था वो हम आज के लेक्चर में पूरा कवर कर लेंगे, ठीक है। तो I hope आपने इसके पहले का जो पार्ट है वो देख लिया होगा, और आज जो पार्ट रहेगा वो आपको जस्ट थोड़ी देर में मिलने वाला है, ठीक है। तो इसको भी आप लोग देख लीजिएगा, फिर इसके बाद जो आपका पूरा का पूरा चैप्टर ये फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो आज की टॉपिक में दोस्तों हमें जो पढ़ना है वो हमारा मेन रहेगा फ्रिक्शन, ठीक है। फ्रिक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। कल था हमारा संरक्षी एंड असंरक्षी बल, और आज हमारा फ्रिक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर से, ठीक है। तो फ्रिक्शन हम पढ़ेंगे और इसके जो टाइप होते हैं वो पढ़ेंगे, फिर जो नियम रहते हैं वो पढ़ेंगे। ये तीन टॉपिक आपको बहुत अच्छे से कवर करने हैं, ठीक है। आप ये क्वेश्चन भी लिख सकते हैं कि घर्षण बल क्या होता है, ये कितने प्रकार का होता है, और सीमांत घर्षण के नियम क्या होते हैं, ये आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं फ्रिक्शन क्या होता है। बेसिकली आप सभी लोग जानते हैं फ्रिक्शन, ठीक है। फ्रिक्शन फोर्स कहाँ पे काम करेगा, जैसे गाड़ियाँ आपकी रोड पे चल रही हैं तो गाड़ियों के टायर और जो नीचे आपकी सड़क है उसके बीच आपका फ्रिक्शन फोर्स काम करता है, ठीक है। और ये करता क्या है, जो सापेक्षिक गति हो रही है, ठीक है, आपकी पहिए के बीच, उस पर क्या करता है, अवरोध पैदा करता है। कौन? फ्रिक्शन। तो ये तो सभी लोग जानते हैं, आप लोग पढ़ लेना, ये डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। मुझे ज़्यादा समझाने की यहाँ पे जरूरत है नहीं। अगर आपसे कोई पूछता है कि फ्रिक्शन फोर्स होता क्या है तो आप बता सकते हैं, ठीक है। दो, दो वस्तुओं के बीच जो सापेक्षिक गति हो रही है उनका जो विरोध करने वाला जो बल होता है वो हमारा घर्षण बल होता है, यानी फ्रिक्शन फोर्स होता है, ठीक है। फ्रिक्शन फोर्स का एक गुण होता है कि ये आपकी क्या करेगा, सापेक्षिक गति का विरोध करेगा, ठीक है। और जो फ्रिक्शन फोर्स होता है दोस्तों वो हमेशा आपके द्वारा लगाए गए फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है, ये भी हम कल पढ़ चुके थे, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि फ्रिक्शन फोर्स कितने टाइप का होता है। तो फ्रिक्शन फोर्स दोस्तों जो हमारा होता है वो तीन टाइप का होता है, ठीक है। क्योंकि कोई भी बॉडी अगर हम ले रहे हैं, ठीक है, सपोज करके अगर हम कोई बॉडी ले रहे हैं, जैसे चलिए मैं इसमें बताता हूँ, ठीक है। जैसे अगर हम कोई बॉडी ले रहे हैं, सपोज करके, सपोज करके हमारा ये कोई सरफेस है, इस पर ये हमारी ये कोई बॉडी रखी हुई है, ठीक है। तो पहले अभी मैंने बताया था कि जैसे हम ये ऐप फोर्स इस पे लगाते हैं तो फ्रिक्शन हमारा हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में ही काम करेगा, ठीक है। जैसे मैं इसको ऐप कैसे लिख रहा हूँ तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और मैं बोलने वाला था इसके टाइप्स, हाँ तो टाइप्स तीन तरीके के ही होते हैं, ठीक है। क्योंकि जो आपकी ये बॉडी है ये तीन कंडीशन में हम लेते हैं फ्रिक्शन फोर्स को, कि जब हमारी ये रेस्ट कंडीशन में है, जब ये रखी हुई है, ठीक है, तो उस कंडीशन में आपका फ्रिक्शन फोर्स काम कर रहा होगा। दूसरी कंडीशन हम लोग लेते हैं कि जब हमारी वस्तु यहाँ से चलने ही वाली हो, चली नहीं है बट चलने ही वाली हो, उस कंडीशन में हम फ्रिक्शन फोर्स लेते हैं। और तीसरी कंडीशन हम लेते हैं जब हमारी वस्तु चल रही हो यानी मोशन में हो, तो उस समय जो हमारा फ्रिक्शन फोर्स लगेगा उसको हम लेंगे। तो इसी तरीके से हम लोग जो पूरा फ्रिक्शन का टाइप पढ़ेंगे वो तीन तरीके का पढ़ेंगे, फिर उसके अंदर आते हैं उनसे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। मेनली तीन टाइप के होते हैं, कौन कौन से तो आप देख सकते हैं। पहला होता है स्थैतिक घर्षण, दूसरा होता है सीमांत घर्षण और तीसरा होता है गतिक घर्षण। तो स्थैतिक घर्षण से मतलब वही कि जब आपकी वस्तु क्या हो, रेस्ट कंडीशन में रखी हुई हो, ठीक है, उसमें कोई गति ना हो रही हो, तो उस समय जो घर्षण लगेगा उसको स्टैटिक फ्रिक्शन कहेंगे। लिमिटिंग फ्रिक्शन होगा जब हमारी वस्तु चलने ही वाली हो उस समय जो हमारा फ्रिक्शन लगेगा उसको सीमांत घर्षण कहेंगे। और गतिक घर्षण क्या होगा, जब हमारी वस्तु चल रही हो, गति में हो, उस समय जो फोर्स लग रहा हो उसको हम कहेंगे गतिक घर्षण। तो इनकी डेफिनेशन आपको लिख लेना है, ठीक है। अब इसके बाद गतिक घर्षण के भी दो टाइप होते हैं, ठीक है, तो इसको आपको पढ़ने की जरूरत है नहीं, बट दो टाइप होते हैं तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, सर्पी घर्षण एंड आपका लोटनिक घर्षण, ठीक है, sliding friction and rolling friction. तो इनको पढ़ने की जरूरत नहीं है, कभी नहीं पूछता ना आपको ये लिखना है एग्जाम में। अगर टाइप पूछता है तो आपको ये केवल तीन डिफाइन करने हैं, ठीक है, static and limiting and kinetic. Static जब हमारी बॉडी रेस्ट कंडीशन में होगी उस टाइम लगेगा, लिमिटिंग जब वस्तु चलने ही वाली है उस समय लगेगा, और गति घर्षण जब गति कर रही होगी उस समय चलेगा, ठीक है। मैं हालांकि डेफिनेशन थोड़ा शॉर्ट बोल रहा हूँ क्योंकि इतना टाइम तो हमारे पास है नहीं कि आपको बिल्कुल डीपली एवं डिटेल में पढ़ाएं, और आपको साथ ही साथ मैं थ्योरी भी शो करूंगा और साथ ही साथ पीडीएफ भी प्रोवाइड करूंगा, तो आप वहां से पढ़ लेंगे। बस हम जस्ट थोड़ा सा रिवीजन कर रहे हैं और चीज़ें देख रहे हैं कि कौन इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए। चलिए, तो अब इन तीनों की डेफिनेशन मैं आपको शो कर देता हूँ, वो आपको लिख लेनी है, ठीक है। चलिए, ये दोस्तों आप डेफिनेशन यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। तो पहली डेफिनेशन थी हमारी स्थैतिक घर्षण। तो मैंने बताया था स्थैतिक घर्षण क्या होता है, जब हमारी बॉडी रेस्ट कंडीशन में हो, विराम अवस्था में हो, तो उस समय जो घर्षण लगता है वो हमारा जो घर्षण होगा वो हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन होगा, ठीक है। तो लिखा है कोई वस्तु जब विराम अवस्था में हो तो उस समय वस्तु तथा तल के बीच जो लगने वाला बल होता है उसको हम स्थैतिक घर्षण कहते हैं, ठीक है। जैसे कि एम द्रव्यमान की वस्तु है, ये इस सरफेस पर रखी हुई है, तो इस बॉडी के तल और ये जो सरफेस के बीच लगने वाला जो फ्रिक्शन फोर्स होगा उसको हम कहेंगे स्टैटिक फ्रिक्शन। इसको हम एफ एस से लिखते हैं। लेकिन जो दूसरा पॉइंट है वो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि जो आपका स्टैटिक फ्रिक्शन होता है ये सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, ये अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। आप जो फोर्स लगाएंगे उसके बेस पे अपने आप एडजस्ट हो जाता है। अब इसको मैं समझाता हूँ कि ये कैसे एडजस्टिंग फोर्स है, कैसे अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, ठीक है। चलिए इसको आप समझिए यहाँ पे। जैसे कि दोस्तों मैंने बताया कि ये कोई सरफेस है, इस पर आपकी बॉडी रखी हुई है एम मास की, एंड इस पर जब आपने कोई फोर्स अप्लाई किया इस साइड तो यहाँ पे एक फ्रिक्शन आपका कार्य करेगा अपोजिट डायरेक्शन में, जिसको सपोज करके मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूँ कि ये हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन है, ठीक है। लेकिन अब ये स्टैटिक फ्रिक्शन कैसे हमारा एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है वो हम समझते हैं, ठीक है। सपोज करके दोस्तों हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पे जो हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है वो बॉडी पे मैक्सिमम हमारा 15 है, ठीक है। क्या है 15, हम इसको न्यूटन कह देते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि जो हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है वो हमारा 15 न्यूटन का मैक्सिमम, ठीक है। एक वैल्यू फिक्स कर लेते हैं, आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम इस बॉडी पर जब फोर्स अप्लाई करते हैं, मान लीजिए मैंने 5 न्यूटन का फोर्स लगाया, ठीक है, मैंने इस साइड 5 न्यूटन का फोर्स लगाया, तो पता है यहाँ पे जो आपका ये फ्रिक्शन लगेगा वो भी 5 न्यूटन का ही लगेगा, ये आपको ध्यान रखना है। हालांकि बॉडी जो मैक्सिमम यहाँ पे बियर करेगी वो 15 न्यूटन है इसका, ठीक है, मैक्सिमम, ठीक है, मैंने मैक्सिमम वैल्यू रखी है, ये ये मैक्सिमम वैल्यू है 15 न्यूटन की। लेकिन जब आप इस बॉडी पे 5 न्यूटन का लगाएंगे तो ये बॉडी भी अपोजिट डायरेक्शन में जो है 5 न्यूटन का ये फोर्स लगाएगी, यानी आपका जो फ्रिक्शन लगेगा वो भी 5 न्यूटन का लगेगा। लेकिन अगर आप कहें कि नहीं सर आपने तो बोला कि 15 न्यूटन का लगाएगी, तो जब आप 15 न्यूटन का लगा देंगे इस साइड और इस साइड आपने लगाया 5 न्यूटन का, तो फिर आप तो खींचे चले जाएंगे इस साइड, यानी आपको बॉडी खींचने लगेगी। तो ऐसा कभी हो सकता है क्या? आपको बॉडी खींच सकती है? नहीं खींच सकती।
आप बॉडी को खींच रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये कर रही है अपने आप को एडजस्ट, इसीलिए ये खींच नहीं रही आपसे, क्योंकि आपने लगाया पाँच न्यूटन का। ये बॉडी तभी खींचेगी जब आप पंद्रह न्यूटन से ज़्यादा लगाएंगे। चलिए फिर भी हम देख लेते हैं कि हमने दस न्यूटन का लगाया, तो अगर आपने पाँच से दस न्यूटन का भी फोर्स इस साइड अप्लाई किया ना, तो ये जो आपका स्टैटिक फ्रिक्शन ये लगेगा इस साइड दस न्यूटन का आपके अपोजिट में, अभी भी आप बॉडी को नहीं खींच पाएंगे। अगर आपने मान लीजिए चौदह न्यूटन का लगाया, तो चौदह न्यूटन का जब आप इस साइड लगाएंगे तो इस साइड भी आपका जो ये फ्रिक्शन लगेगा वो भी चौदह न्यूटन का लगेगा, अभी भी आप बॉडी को नहीं खींच पाएंगे, क्योंकि मैक्सिमम जो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू है वो आपकी पंद्रह न्यूटन है। और अगर आपने यहाँ पे सिक्सटीन न्यूटन जैसे ही किया तो आप इस बॉडी को खींच ले जाएंगे, क्योंकि मैक्सिमम जो वैल्यू थी वो फिफ्टीन न्यूटन थी। तो यहाँ से समझ में ये आया कि हम जैसे जैसे यहाँ पे फोर्स लगा रहे थे ये अपने आप को एडजस्ट कर रही थी अंडर जो इसकी हाईएस्ट क्या थी, इसकी जो स्टैटिक वैल्यू थी उसके, ठीक है। अगर आप इस वैल्यू से कम लगाएंगे तो ये अपने आप को एडजस्ट करती रहेगी, और जैसे ही आप इससे ज़्यादा लगा देंगे तो ये आपका मूव कर जाएगी जिस डायरेक्शन में आप फोर्स लगा रहे हैं। तो यही मतलब होता है कि ये जो आपका फ्रिक्शन फोर्स होता है वो एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, ये अपने आप को एडजस्ट करता रहेगा, ठीक है। कब तक एडजस्ट करेगा? जब तक कि ये अपनी हाईएस्ट वैल्यू तक नहीं पहुंच जाता, ठीक है। समझ रहे हो इस चीज़ को? तो ये आप समझ गए होंगे। हालांकि एग्जाम में नहीं लिखना होता आपको, आपको सीधा ये डेफिनेशन लिखनी होती है, ठीक है। आप चाहे तो ये फिगर बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम बात करते हैं सीमांत घर्षण की। तो सीमांत घर्षण को मैंने बताया था कि जब बॉडी हमारी चलने ही वाली होती है तो उस समय जो हमारा क्या होता है, फ्रिक्शन लगता है, वो हमारा क्या कहलाता है, हमारा जो सीमांत घर्षण होता है, जो लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है वो कहलाता है। तो इसकी डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, तो आप पढ़ सकते हैं। लिखा है किसी वस्तु पर आरोपित वह अधिकतम बल जिस पर वस्तु चलने ही वाली हो तो इस विरोधी बल को सीमांत घर्षण बल कहते हैं। आप कह सकते हैं इस समय जो घर्षण बल लगता है उसको हम सीमांत घर्षण बल कहते हैं, आप ऐसा भी बोल सकते हो, ठीक है। और इसकी एक डेफिनेशन हम और बोल सकते हैं कि जो हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन होता है उसकी हाईएस्ट वैल्यू जो होती है वो भी हमारी लिमिटिंग फ्रिक्शन कहलाती है, क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन धीरे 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 बढ़ करके ही तो हाईएस्ट कंडीशन में पहुंच रहा है, ठीक है। इसीलिए हम स्टैटिक फ्रिक्शन की जो हमारी हाईएस्ट वैल्यू होगी उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, लिमिटिंग फ्रिक्शन बोल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने एग्जाम्पल सेट किया था तो इसमें जो फिफ्टीन न्यूटन थी वो हाईएस्ट वैल्यू है, तो इसी हाईएस्ट वैल्यू को हम क्या कह सकते हैं, लिमिटिंग फ्रिक्शन कह सकते हैं, क्योंकि इसके बाद आपकी जो बॉडी है वो चलना शुरू कर देगी। चलिए अब बात करते हैं गतिक घर्षण की। तो गतिक घर्षण क्या होगा, जब बॉडी चल रही होगी उस समय जो फ्रिक्शन लगेगा उसको हम कहेंगे हमारा जो काइनेटिक फ्रिक्शन है उसको, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पे एक छोटा सा फिगर बना है, अगर इसके थ्रू आप फॉर्मूला डराइव करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। इसको देखिए, हमने देखा है कि यहाँ पे एक बॉडी है एम, इसका जो सेल्फ वेट है वो एम जी नीचे की ओर कार्य करेगा, और जब बॉडी को हम आगे की ओर खींचने खींचेंगे तो इस पर फ्रिक्शन पीछे की ओर लगेगा एफ के, और अगर मास है तो इसका जो यहाँ पे वेट काम करेगा एम जी नीचे की ओर, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में भी रिएक्शन आर्म आर कार, कार करेगा, ठीक है, ये आपको पता है। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो फ्रिक्शन फोर्स लगता है वो ये जो रिएक्शन काम कर रहा है इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, यानी एफ के is directly proportional to R, ठीक है। तो जब हम इस समानुपाती को हटाएंगे तो यहाँ पे कोई कांस्टेंट आएगा और कांस्टेंट आता है यू के, ठीक है। और यू के क्या है, तो ये हमारा फ्रिक्शन कोएफिशिएंट है, ठीक है। और कौन सा friction coefficient, kinetic friction coefficient, यानी कि गतिक घर्षण गुणांक, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, यानी आप इस यू की को क्या बोलेंगे, गतिक घर्षण गुणांक, और आर को आप क्या लिखेंगे, आर को आप एम जी लिख सकते हैं, इसलिए मैंने ये लिख रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गई होगी तीनों की तीनों डेफिनेशन। लेकिन अब आपको नियम समझने हैं, जो आपका लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है, जो गतिक घर्षण होता है, उसके क्या-क्या नियम हैं, ठीक है। तो चलिए उन नियम को लिखते हैं और आप जितना ज़्यादा इनको इंपॉर्टेंट लगा सकते हो वो लगाइए, और आपको एक भी नियम रटने नहीं दूंगा मैं, और सारे का सारा जो नियम है पूरे छः से सात जो पॉइंट है एक एक करके समझाऊंगा, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला लिखा है कि जो सीमांत घर्षण है वो तलों के स्पर्श रेखीय तथा लगाए गए बाह्य बल के विपरीत दिशा में लगता है, ठीक है। तो चलिए इसको मैं समझाता हूँ, देखिए इसको मैं समझाता हूँ, इसमें इसका कहने का मतलब क्या है। जैसे कि ये आपका सरफेस है और ये आपकी कोई बॉडी है, ठीक है। आप जब इस साइड फोर्स लगाएंगे इस पे तो जो फ्रिक्शन फोर्स काम करेगा वो कहाँ काम करेगा, यहीं पे तो काम करेगा। और ये क्या है, जो आपका सरफेस है उसी के टेंजेंशियल ही तो काम करेगा, स्पर्श रेखीय ही तो काम करेगा, और कहीं काम करेगा क्या? ये फ्रिक्शन ऐसे काम करेगा? नहीं करेगा, ये तो बिल्कुल टेंजेंशियल काम करेगा, ठीक है। मतलब जो आपकी बॉडी का नीचे का तल है वो, और जो आपका रोड है जो भी आप मान रहे हैं वो, तो क्या करेगा, टेंजेंशियल काम करेगा, वही तो बोला गया है। और दूसरा पॉइंट बोला था कि जो फ्रिक्शन फोर्स होता है वो आपके द्वारा लगाए गए फोर्स के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में होता है, तो बिल्कुल होता है, वो तो हमें पता है ना। तो ये इसका पहला क्या होता है, इसका नियम होता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, ये भी बोला था सीमांत घर्षण जो होता है वो तलों के स्पर्श रेखीय यानी टेंजेंशियल तथा जो लगाया गया बाह्य बल होता है उसके विपरीत दिशा में काम करता है, तो वही मैंने बताया। दूसरा बोला है कि सीमांत घर्षण का मान, वन सेकेंड दोस्तों, चलिए सेकंड बोला है दोस्तों कि जो सीमांत घर्षण का मान होता है वो लगाए गए बाह्य बल के मान के बराबर होता है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कि जो एफ बराबर होगा वो हमारा एफ एस होगा, ठीक है। अगर हम ये एफ एस से डिनोट कर रहे हैं, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद, इसके बाद बोला कि जो अभिलंब प्रतिक्रिया आर होता है वो एम जी के बराबर होता है, तो वो भी हमें पता है, ठीक है, आर बराबर एम जी। इसके बाद क्या बोला गया है, इसके बाद बोला है कि सीमांत घर्षण जो होता है वो तलों की रुजता यानी रफनेस पर डिपेंड करता है, बिल्कुल करेगा। अगर आपका तल ज़्यादा खुरदरा है तो फ्रिक्शन ज़्यादा लगेगा, कम खुरदरा है तो कम लगेगा, तो ये उसी का मतलब है। फिर बोला है ना कि क्षेत्रफल पर, मतलब कि एरिया पर डिपेंड ये नहीं करता। इसका कहने का मतलब क्या है, इसका कहने का मतलब ये है, जैसे मान लीजिए ये आपका रोड है, ठीक है, ये हम टॉप व्यू देख रहे हैं, ये आपका रोड है सपोज करके, और इस पर हमारी ये कोई व्हीकल चल रही है, ये कोई हमारी गाड़ी है सपोज करके, ठीक है। तो ये जो हमारा रोड है जितना ज़्यादा खुरदरा रहेगा इस बॉडी के टायर्स के बीच उतना ही फ्रिक्शन लगेगा, ये हमें पता है। तो ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। दूसरा बोला कि ये इस रोड के एरिया पर डिपेंड नहीं करता, आप इस रोड को कितना ऊंचा कर दो इस पर कोई इफेक्ट थोड़ी ना पड़ेगा, इफेक्ट केवल पड़ेगा जो आपका पहिया है उसका जो कॉन्टैक्ट सरफेस है रोड के साथ उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जितना ज़्यादा हमारा कॉन्टैक्ट एरिया रहेगा फ्रिक्शन उतना ही ज़्यादा लगेगा। जैसे कि मैं अगर इस पेज पे अपनी एक उंगली को इस तरीके से करता हूँ तो मुझे कम फ्रिक्शन फील हो रहा है, लेकिन जब मैं पूरी हथेली को स्पर्श करूँगा ऐसे तो मुझे ज़्यादा फ्रिक्शन फील होगा, क्योंकि जो मेरा इस नोट के साथ कॉन्टैक्ट एरिया है वो ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है, ये ही बोला था इस पॉइंट में, ठीक है। चलिए इसके बाद बोला है घर्षण बल का मान जो है पदार्थ पर भी निर्भर करता है। सही बात है कि अब जो नीचे का सरफेस है वो किस तरीके का है, किस मटेरियल का, इस पर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। चलिए आगे लिखा है दोस्तों कि सीमांत घर्षण बल जो होता है वो किसी तल के अभिलंब प्रतिक्रिया आल के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो हमारा ये बल था वो इसके समानुपाती हो गया था, ये इसके समानुपाती हो गया था। अब ये कहा गया कि ये हमारा इसके भी समानुपाती होता है, इसके भी समानुपाती होता है, ठीक है। तो जब हम इसको इसके समानुपाती मान लेंगे तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। इसको हटाएंगे तो हमारा म्यू एस आ जाएगा और म्यू एस हमारा क्या हो जाएगा, सीमांत घर्षण गुणांक हो जाएगा, ठीक है, म्यू एस, ठीक है। तो ये हमारा इस तरीके से इसका फॉर्मूला भी डेराइव होकर के आ जाता है। और आर की वैल्यू हम एम जी रख सकते हैं, जो कि हमने अभी बताई थी कि आर हमारा एम जी के बराबर होता है, ठीक है। यानी जो वेट काम करेगा नीचे की ओर वो नॉर्मल के बिल्कुल बराबर होगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपके नियम थे जो कि आपको बहुत अच्छे से याद कर लेने हैं दोस्तों, ठीक है। ये भी आपके पूछे जाते हैं। अब कुछ एंगल्स के बारे में हम बात करते हैं, जिसमें हमारा सबसे पहला जो एंगल आएगा, जो हमारा सबसे पहला, देखिए अब बात थोड़ी एक और रही है हमारी, हमें न्यूमेरिकल थोड़े से देख लेने हैं फ्रिक्शन पे। तो मैंने इस पर न्यूमेरिकल का एक वीडियो डाल रखा है यूट्यूब पे, तो वो मैं प्ले लिस्ट में ऐड कर दूंगा, ठीक है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि मैंने Applied Physics 1st करके और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऐसे कुछ करके एक प्ले लिस्ट बनाई है यूट्यूब पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, उस प्ले लिस्ट में जाना है, तो जो आपकी ये फ्रिक्शन का आज का वीडियो रहेगा उसके जस्ट नीचे ही आपको न्यूमेरिकल का वीडियो मैं डाल दूंगा उसमें, ठीक है, जो कि मैंने जब आपको डिटेल में पढ़ाया था उस टाइम बनाए थे, ठीक है। तो आप उससे पढ़ लेना प्लीज़ करके, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर आपको बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप वीडियो से देख लेंगे तो और अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि फिर हम उस टाइम का यूज़ करके आपको दूसरी चीज़ें बता देंगे, ठीक है। तो ये देख लेना प्लीज़, ये सारे के सारे न्यूमेरिकल मैंने आपको कराए हैं, ठीक है। चलिए ये आप सारे न्यूमेरिकल वहाँ पे देख लेना, और मैं पीडीएफ भी दूंगा तो वहाँ पे आपको सारे के सारे ये मिल जाएंगे, ठीक है, कोई यहाँ पे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए अब हम बात करते हैं कि फ्रिक्शन एंगल हम किसको कहते हैं। फ्रिक्शन एंगल हम किसको कहते हैं ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। ये आपको रटना नहीं है, आपको बस फिगर से समझना है कि फ्रिक्शन एंगल हम किसको कहेंगे, ठीक है। तो फ्रिक्शन एंगल किसको कहते हैं, देखिए जैसे हमारा ये कोई सरफेस है, ठीक है, तो ये हमारा सरफेस है, इस पर हमारी सपोज करके कोई बॉडी रखी हुई है जो कि एम द्रव्यमान की है, ठीक है। अब मैं लिख नहीं रहा हूँ, ठीक है, ये एम द्रव्यमान की बॉडी है। तो जब ये एम द्रव्यमान की बॉडी है तो इसका जो वेट काम करेगा एम जी, वो नीचे की ओर कार्य, कार्य करेगा, ठीक है, बिल्कुल काम करेगा। अगर हमने कोई फोर्स अप्लाई किया है इस साइड तो जो फ्रिक्शन फोर्स होगा वो किस डायरेक्शन में काम करेगा, इस डायरेक्शन में काम करेगा, ऐसे, ठीक है। हम इसको एफ के बोल सकते हैं, एफ एस, जो भी आपको बोलना है वो बोल दीजिए, ठीक है। तो हमने जब फोर्स इस साइड लगाया तो इस पर फ्रिक्शन फोर्स यहाँ काम करेगा, और ये हमारा वेट अगर एम जी है तो रिएक्शन भी ऊपर की ओर काम करेगा, यानी कि आर। तो अब हम फ्रिक्शन एंगल किसको कहते हैं, तो पहले हम क्या करते हैं, जो हमारा आर और एफ के है इनके बीच का ये जो रिजल्टेंट है वो हम फाइंड करते हैं, ठीक है। कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग समांतर चतुर्भुज का नियम लगा सकते हो या जो भी आपको लगाना है लगा दो, आप ये फाइंड कर सकते हो इनके बीच का जो रिजल्टेंट है। तो जब आपके पास रिजल्टेंट आ जाता है तो फिर ये रिजल्टेंट इस नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाता है ये वाला, ये जो एंगल बनाता है, सपोज मैं इसको अल्फा कह देता हूँ, तो इसी अल्फा को हम कहते हैं फ्रिक्शन एंगल, ठीक है ना। क्या कहते हैं? फ्रिक्शन एंगल। समझ में आ गया होगा, फ्रिक्शन फोर्स और जो रिजल्टेंट है इनके बीच का परिणामी यानी जो रिजल्टेंट रहेगा वो हमारा आर के साथ जो एंगल बनाएगा वो हमारा होता है फ्रिक्शन एंगल यानी कि अल्फा। तो यही यहाँ पे बोला गया है, और अगर आप चाहें तो इसकी डेफिनेशन भी पढ़ सकते हैं, हालांकि मैं पीडीएफ में इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है। तो लिखा है कि किसी तल पर रखे हुए पिंड के संपूर्ण प्रतिक्रिया, और संपूर्ण प्रतिक्रिया पता है किसको कहते हैं? इसको, जो कि हमारा आर और एफ एस के बीच का रिजल्टेंट होता है। संपूर्ण प्रतिक्रिया आर और जो हमारा ये अभिलंब प्रतिक्रिया आर है इनके बीच का जो एंगल होता है उसको हम कहते हैं एफ एस। तो वही यहाँ पे लिखा है, आप प्लीज़ करके इसको पढ़ लेना, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं angle of repose. Angle of repose हमारा क्या होता है, ठीक है। तो एंगल ऑफ रिपोज क्या है, तो आप देखेंगे दोस्तों कि इस तरीके से कोई एक इंक्लाइंड प्लेन हमने लिया है जो कि थीटा डिग्री या हम फाइव डिग्री जो भी बोलना चाहें, ये हमने फाइव डिग्री पर इसको इंक्लाइन करके रखा है, तो ये हमारा होता है एंगल ऑफ रिपोज, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला कैसे डेराइव करना है हमको, तो वो हम थोड़ा सा समझते हैं। तो इस पर हमने कोई एक बॉडी मान रखी है, देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है, जो कि हमारी एम द्रव्यमान की है। मैं अलग से फिगर बना दूँ क्या? चलिए मैं अलग से ही बना देता हूँ, ठीक है, आपको समझ में आ जाए। इसमें तो चलिए बहुत गंदा लग रहा है, मैं आपको अलग से समझा देता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। देखिए मैंने एक इंक्लाइंड प्लेन माना है इस तरीके से, ये हमारा जो है फाई मान रखा है तो मैंने फाई मान लिया। अब मैं इस पर कोई एक बॉडी मान रहा हूँ, ठीक है, और इसका मैंने अगर वेट मान लीजिए एम जी माना, तो इसका जो वेट एम जी का, मैंने अगर इसका मास एम माना तो वेट एम जी होगा वो नीचे की ओर काम करेगा कुछ इस तरीके से। और अगर मैं बात करूँ कि आपका जो नॉर्मल होगा वो किस तरीके कहाँ की ओर काम करेगा, तो नॉर्मल जो लगता है हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर लगता है इस तरीके से, तो ये हमारा रिएक्शन are हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आपको आ गई होगी। इसके बाद अगर मैं यहाँ से आपसे बात करूँ कि अगर मैं इस एम जी के घटक तोड़ना चाहूँ, इस एम जी के घटक तोड़ूंगा तो दो घटक आएंगे। देखिए दो घटक कौन कौन से आएंगे, एक घटक तो होगा इस डायरेक्शन में ये वाला, और दूसरा जो होगा घटक इस इस डायरेक्शन में आएगा डाउनवर्ड कंडीशन में, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि ये एम जी इस डाउनवर्ड के साथ कितना एंगल बनाएगा, तो ये मैं मान मान लिया ये वाला फाई, ठीक है, बिल्कुल सेम बनाएगा। तो अब जब ये मैं ये वाला घटक निकालूंगा तो ये कितना आएगा, थीटा के साथ जो बनेगा वो कॉस का आएगा, यानी एम जी कॉस फाई आ जाएगा। और ये वाला अगर मैं कहूँ तो आप कहेंगे ये साइन में आएगा एम जी साइन फाई, ठीक है। तो यानी कि जो बॉडी स्लाइड करेगी नीचे की ओर वो किस फोर्स के कारण स्लाइड करेगी, इस फोर्स के कारण, क्योंकि यही तो इसको नीचे के खींच रहा है इसको, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे कंडीशन लगा देते हैं। कंडीशन क्या लगा सकते हैं हम यहाँ पे, देखिए कंडीशन। अब देखिए मुझे ये भी बताना है अभी कि जब ये बॉडी नीचे की ओर स्लाइड करेगी इस फोर्स के कारण, तो फ्रिक्शन कहाँ की ओर काम करेगा, पीछे की ओर, यानी एफ एस फ्रिक्शन हम मान लेते हैं या एफ के मान लेते हैं, ठीक है। हम इस फाई का फॉर्मूला ड्राइव कर रहे हैं। तो हमने पढ़ा है सीमांत घर्षण में कि ये इसके बराबर हो जाएगा, आर बराबर ठीक है, आर बराबर क्या हो जाएगा, M G cos theta, M G cos theta. इसको हम इक्वेशन वन मान लेते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या हो जाएगा, अब जो हमारा एम जी साइन फाई है, ठीक है, वो इसके बराबर होगा, ये भी हम अभी पढ़ के चले आ रहे हैं पीछे, तो यानी एफ एस बराबर एम जी साइन फाई, ठीक है, ये भी हम बोल सकते हैं। इसको हमने इक्वेशन दो मान दिया। अब यहाँ पे इन्होंने करा क्या है कि इसमें डिवाइड कर दिया इसका, यानी समीकरण दो बटे समीकरण एक कर दिया है, ठीक है। तो यानी एफ एस बटे में आर हो जाएगा और बराबर एम जी साइन फाई और बटे में हो जाएगा M G cos theta, theta या फाई जो भी आप कहना चाहें, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर यहाँ से आप निकालना चाहें तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए पहले तो आपका एम जी से एम जी गया, साइन फाई कॉस फाई है तो टेन फाई हो जाएगा और यहाँ पे एफ एस बटे में आर आ जाएगा। तो ये आपका यहाँ से इस तरीके से कुछ फॉर्मूला आपका निकल करके आ जाएगा, ठीक है। और ये एफ एस फ्रिक्शन है तो इसको भी हम लिख सकते हैं। देखिए एफ एस को मैंने क्या बताया था, म्यू एस आर बताया था अभी थोड़ी देर पहले जब हम नियम पढ़े थे, ठीक है। तो ये इसको आर यानी अब टेन फाई को हम इसके भी बराबर कर सकते हैं, तो आर से अब आर कैंसिल हो जाएगा, यानी टेन फाई बराबर केवल और केवल कोफिशिएंट बचेगा, यानी टेन फाई बराबर केवल और केवल म्यू एस बचेगा। तो ये हमारा इस तरीके से इसका एंगल निकल करके आ जाता है, ठीक है। तो यही यहाँ पे दिया गया था, यही यहाँ पे दिया गया था। आप थोड़ी थ्योरी पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ठीक है, अगर आपका मन है तो। वैसे पीडीएफ में सब मिल जाएगा। लिखा है कि आनत तल पर क्षैतिज तल के साथ बना वह कोण, ठीक है, आनत तल है ना ये, मतलब इंक्लाइंड प्लेन पर जो है वो क्षैतिज तल के साथ बना वह कोण जिसके लिए आनत तल पर रखी वस्तु सीमांत घर्षण की अवस्था में हो, मतलब फिसलने ही वाली हो, ठीक है ना। कोई बॉडी अगर आप इंक्लाइंड प्लेन में रख देते हैं तो जब ये फिसलने ही वाली हो उस समय हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल बना रहा है ये वाला प्लेन, वो हमारा जो एंगल होगा वो होगा एंगल ऑफ रिपोज, ठीक है, यानी सीमांत घर्षण की अवस्था। क्योंकि सीमांत घर्षण की अवस्था क्या होती है, जब वस्तु चलने ही वाली हो, और ये वस्तु चलेगी कब, जब ये एंगल धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे तो एक कंडीशन ऐसी आएगी जब ये स्लाइड कर जाएगी एम जी साइन थीटा के कारण, ठीक है। तो उस समय जो एंगल होगा वही हमारा एंगल ऑफ रिपोज होता है। ये आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इसको मैं स्किप कर देता हूँ, यानी फ्रिक्शन वाला पूरा का पूरा टॉपिक आपका यहाँ पे फिनिश हुआ। और क्या चीज़ें इसमें रह गई हैं, हाँ ये भी पूछ लेता है साथ ही साथ कभी कभी कि फ्रिक्शन के क्या लाभ हैं क्या हानि है। तो सबको पता है कि फ्रिक्शन के कारण ही हम चल पाते हैं, ठीक है ना। कोई चीज़ लिख रहे हैं तो वो लिख पाते हैं, वरना फिसल जाते हैं, लिख ही ना पाते हैं हम लोग, ठीक है। और फिर हानियाँ ये हैं कि देखिए फ्रिक्शन जब हमारे पैरों के बीच और रोड के बीच लगता है तो काफ़ी ज़्यादा हमें मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। मशीनों के पुर्जों के बीच फ्रिक्शन लगता है तो मशीनों के पुर्जे जल्दी घिस जाते हैं। तो ये छोटे छोटे पॉइंट आपके लिखे हुए हैं, इनको आप लिख लेना, पीडीएफ में भी मैं आपको इंक्लूड कर दूंगा। तो आपका जो फोर्स वर्क वाला जो चैप्टर है वो फिनिश हुआ। अब एनर्जी वाला स्टार्ट होता है, तो एनर्जी की आपको डेफिनेशन पता होना चाहिए, साथ ही साथ इसका मात्रक बीमा ये सब आपको पता होनी चाहिए। तो एनर्जी सबको पता है कि कार्य करने की क्षमता है वो हमारी एनर्जी कहलाती है। किसी काम करने, किसी भी काम को करने के लिए हमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहती ही रहती है। इसके बाद जो ऊर्जा है उसकी अगर हम बात करें तो एक स्केलर क्वांटिटीज़ है, ठीक है, यानी कि हमारी एक अदिश राशि है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
इसका जो मात्रक होता है वो जूल होता है। बीमा की बात करें तो हमारा M L square T minus two होती है, ये आपको खुद से निकालनी है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं एनर्जी की टाइप, टाइप की बात करूं तो आपको दो पढ़ लेनी है, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। गतिज ऊर्जा गति के कारण होगी, स्थितिज ऊर्जा किसी हाइट के कारण होगी, ठीक है। ये हम सब पढ़ा चुके हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा इंट्रो दे रहे हैं इसमें, ये इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए इसको हम स्किप करते हैं, ठीक है। आपको एनर्जी की ये चीज़ें याद रखनी है कि स्केलर क्वान्टिटीज़ है, मात्रक जूल होगा, बीमा हमारी ये होगी, ये सब आपको याद करनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपको इसमें एक कार्य ऊर्जा प्रमेय आती है, ठीक है, वो आपको पढ़नी है। पहले तो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत आपको याद करना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। तो इसका डेरिवेशन है बहुत बड़ा, जो कि काफ़ी टाइम ले जाएगा, वीडियो पूरा एक घंटे तक पहुंच जाएगा मुझे लग रहा है ऐसा, ठीक है। तो क्योंकि आधे घंटे का तो हो चुका है, इस पर फिर मैं न्यूमेरिकल भी कराऊंगा। तो इसका एक सेपरेट वीडियो मैं यूट्यूब पे डाल चुका हूँ केवल और केवल ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर, तो वो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो प्लेलिस्ट बनाई है उसकी जस्ट नीचे मिल जाएगा आपको। जैसे मुझसे अभी पढ़ना है एक बार उस वीडियो को पढ़ लेना, बात तो सेम ही है ना, मैंने वहाँ पर भी बहुत अच्छे से समझाया है इस एग्जाम्पल को, ठीक है। तो आप इस नियम का जो डेरिवेशन है वो पूरा अच्छे से पढ़ेंगे, और ये बहुत बार पूछा गया है दोस्तों, इसमें बस कुछ भी नहीं किया गया था कि हमने कुछ ऊंचाई पे पॉइंट को रखा था, फिर दूसरी कंडीशन में यहाँ रखा था, इसमें रखा था, तो हमने ये कैलकुलेट किया था क्या तीनों कंडीशन में जो हमारी पूरी की पूरी एनर्जी होती है, ठीक है, वो हमारी जो यांत्रिक ऊर्जा होती है वो सेम होती है, यानी नियत रहती है। तो बिल्कुल नियत आई थी ए पॉइंट पे भी, बी पॉइंट पे भी, सी पॉइंट पे भी, ठीक है, समझ रहे हो, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये आप कर लीजिएगा प्लीज़, उस वीडियो को देखना है, करना कुछ भी नहीं है, और ये जो पूरा का पूरा थ्योरी रहेगा वो आपको मिल जाएगा। तो ये काफ़ी बड़ा डेरिवेशन है और इसको मैं करवाऊंगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो इतना आप थोड़ा सा कर लेना, ठीक है। क्योंकि अभी अगर आप देखेंगे तब भी आप अपना आधा घंटा देंगे, lecture को देखेंगे तब भी आपको अपना आधा घंटा देना पड़ेगा, तो इतना कर सकते हैं, ठीक है। इस पर फिर न्यूमेरिकल भी आपके पूछे जाते हैं, तो न्यूमेरिकल भी मैंने कराए हैं, पीडीएफ में मैं इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है। इसके बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक एक और पढ़ना है, कार्य ऊर्जा प्रमेय, वर्क एनर्जी थ्योरम क्या होती है, ठीक है। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय का भी डेरिवेशन आपको वहीं पे मिल जाएगा। इसके साथ ही साथ इस पर बेस्ड जो न्यूमेरिकल होते हैं वो भी आपको वहीं पे मिल जाएंगे, ठीक है। आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस उस प्लेलिस्ट को खोल लेना। Most important question of applied physics for examination 2022 and 23, ठीक है, तो वो भी आप कर लीजिए, कर लीजिएगा प्लीज़, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ से कुछ नहीं पूछता, इसके बाद यहाँ से कुछ भी नहीं पूछता आपसे। हाँ, यहाँ जो पावर होता है, पावर की यूनिट्स वगैरह जरूर पूछ लेता है, एक वाट कितने के बराबर होता है, एक हॉर्स पावर कितने के बराबर होता है, तो ये भी आप याद कर लेना, ठीक है। ये भी मैं आपको दे दूंगा पीडीएफ में, कोई दिक्कत होगी यहाँ तक। चलिए, शक्ति का मात्रक वाट होता है, सबको पता होगा, ठीक है। एक किलो वाट बराबर इतने वाट होते हैं, एक मेगा वाट बराबर दस सौ दस पे घात छः, ठीक है, ये इतने वाट होते हैं। एक हॉर्स पावर जो होता है सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है, ठीक है। ये आपको सब याद रखना है। ये छोटी छोटी यूनिट्स हैं, ये वैसे भी आप पढ़ते चले आए आ रहे हैं हाई स्कूल से, तो कोई दिक्कत यहाँ पे होगी नहीं, ठीक है। और ये छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स रहे, तो ये सब आपको मैं करा चुका हूँ, ठीक है।
और इसके बाद ये चैप्टर होता है फिनिश, आपको इसके बाद यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ओवरऑल मैं अगर बात करूँ कि इस चैप्टर में पढ़ना क्या क्या था हम हम लोगों को, तो सबसे पहले फ्रिक्शन, फ्रिक्शन के टाइप एंड सीमांत घर्षण के नियम, ये सबसे इंपॉर्टेंट था। दूसरा जो इंपॉर्टेंट था वो था ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत विथ डेरिवेशन विथ न्यूमेरिकल। फिर तीसरा जो टॉपिक था वो था का, आ, क्या था दोस्तों हमारा कार्य ऊर्जा प्रमेय, वो सबसे इंपॉर्टेंट था जो कि आपको पढ़ना था। इसके साथ ही साथ आपका संरक्षी बल असंरक्षी बल था वो आपको पढ़ना था, ठीक है। उनके एग्जाम्पल डेरिवेशन पढ़िए, अर्थ अन्यथा ना पढ़िए, वो कभी नहीं पूछता। बस ये जरूर पूछेगा कि संरक्षी बल क्या होता है, असंरक्षी बल क्या होता है, एक उदाहरण सहित समझाइए, ये पढ़ना होता है आपको। ये हमने पढ़ा था। इसके साथ ही साथ जो भी हम डेफिनेशन पढ़ते हैं उसका यूनिट्स, कैसी यूनिट्स है, स्केलर या वेक्टर, और उसकी डायमेंशन, ये पढ़ना होता है आपको, ठीक है। तो यही लगभग तीन से चार टॉपिक थे जो कि इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट थे। इसके अलावा इस चैप्टर में और कुछ भी नहीं पूछता कहीं से भी, ठीक है। चलिए, तो ये चैप्टर भी फिनिश हुआ। अब जो हमारा अगला चैप्टर रहेगा दोस्तों वो हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये सीरीज़ कैसी लग रही है आपको, पसंद आ रही है या फिर नहीं आ रही है, तो कमेंट में ज़रूर बताया करें, दोस्तों को भी शेयर कर दिया करें ताकि वो भी पढ़ लिया करें, ठीक है। चलिए, तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you and thanks for watching.